हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे channel HP exams with Jerry में हार्दिक स्वागत है। सो दोस्तों, अगर आप हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड किसी भी टेस्ट की तैयारी कर रहे हो तो एक बार हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। सो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Himachal Pradesh JOA IT 817 case update के बारे में। तो दोस्तों, मैंने आपको पहले ही बताया था इसका जो फाइनल डिसीजन है वो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा सुना दिया गया है। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ तो हमारी क्लियर हो चुकी थी। उसके अलावा हमारी एक और चीज़ क्लियर हुई थी कि जो 817 की स्टे है उसको हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के द्वारा हटा लिया गया है। लेकिन दोस्तों, हमारे पास एक स्टेटमेंट आई थी कि ये जो केस है वो 817 के पक्ष में सेफ कर दिया गया है। तो दोस्तों, ये जो स्टेटमेंट आई थी ये हमें काफ़ी डाउटफुल लग रही थी, क्योंकि यहाँ पे ऐसा ही लिखा गया था कि ये केस 817 के पक्ष में सेफ है, लेकिन आगे क्या होगा ये चीज़ नहीं बताई गई थी, किस बेस पे ये सेफ है ये भी चीज़ हमें नहीं बताई गई थी। तो हम वेट किस चीज़ का कर रहे थे, जो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट की Final Judgement Copy आनी थी, जिसको हम रिटन जजमेंट कॉपी भी कहते हैं। तो दोस्तों, अभी जो Final Judgement Copy है वो आ चुकी है। तो अभी हम कौन-कौन सी चीज़ें डिस्कस करेंगे। ये जो Final Judgement Copy है इसमें तीन चीज़ें लिखी गई हैं। सबसे पहले चार सौ सैंतालीस के बारे में, उसके बाद पाँच सौ छप्पन के बारे में, और एंड में लिखा गया दोस्तों 817 के बारे में। इन चीज तीनों चीज़ों को हम इजीली अंडरस्टैंड करेंगे। ठीक है दोस्तों, जो आपके डाउट्स हैं मैं आपके जो डाउट्स हैं उनको क्लियर करने की ट्राई करूंगा। तो सबसे पहले बात करेंगे चार सौ सैंतालीस के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे साफ तौर पे लिखा गया है कि चार सौ सैंतालीस की जो भर्ती हुई थी वो उस, उस टाइम के जो आर एन पी रूल्स हैं उनके अकॉर्डिंग ही हुई थी। तो यहाँ पे इनका कोई भी इशू नहीं निकल रहा है और जो चार सौ सैंतालीस वाले हैं इनका केस पूरी तरह से सोल्व हो चुका है। ठीक है दोस्तों, चार सौ सैंतालीस वाले यहाँ पे अलग हो गए। आगे बात करेंगे पाँच सौ छप्पन के बारे में। तो दोस्तों आपको पता है ये जो मेन केस क्या चला था आठ सौ सत्रह पाँच सौ छप्पन का, ठीक है, जो हायर डिग्री वाले हैं उनको अलग कर दिया गया है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बिग न्यूज़ ये है जो हायर डिग्री वाले हैं वो अपना केस हार चुके हैं, क्योंकि दोस्तों अगर हायर डिग्री वाले जो केस हैं वो जीत जाते तो आठ सौ सत्रह वाले जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने बुरी तरह से फंस जाना था। तो दोस्तों अभी ये चीज़ हमें समझ आ रही है कि जहाँ तो स्टेटमेंट क्यों आई, क्यों आई थी कि जो फाइनल डिसीजन है वो आठ सौ सत्रह के पक्ष में सेफ कर दिया गया है। दोस्तों अभी हम बात करेंगे आठ सौ सत्रह पे इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो दोस्तों देखो, जो आठ सौ सत्रह में पाँच सौ छप्पन पोस्ट कोड की वैकेंसी शामिल की गई थी उसको अलग कर लिया गया है। ठीक है दोस्तों, तो ये जो पाँच सौ छप्पन की वैकेंसी है वो दोबारा से पाँच सौ छप्पन में ही शामिल करेंगे और आठ सौ सत्रह में से इसको निकाल लिया है। ठीक है दोस्तों, तो ये जो जजमेंट कॉपी है इसका पूरा सार यहाँ पे ही लिखा गया है। यहाँ पे साफ तौर पे लिखा गया है कि आर एन पी रूल्स के अकॉर्डिंग जो आठ।
सौ सत्रह में पाँच सौ छप्पन की वैकेंसी शामिल की गई थी, उसको वापस कर लिया जाएगा, यानी कि उनको विड्रॉ कर लिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अभी हम बात करेंगे जो आगे की प्रक्रिया है वो किस बेस पे शुरू होगी। तो देखो दोस्तों, जो 817 की वैकेंसी है वो तो कम होगी क्योंकि उसमें से पाँच सौ छप्पन की वैकेंसी निकाल ली जाएगी, ये बात तो हमारी श्योर होगी। अभी जो आगे की प्रोसेस है वो 817 में जितनी भी वैकेंसी बचेगी उसके अकॉर्डिंग ही होगी। ठीक है दोस्तों, अभी आपका टाइपिंग का जो टेस्ट है वो भी जल्दी ही हो जाएगा। तो आप सभी से मेरा एक निवेदन है कि अगर आपने टाइपिंग की तैयारी करना छोड़ दी है तो प्लीज़ टाइपिंग की तैयारी करना स्टार्ट करिए। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो में हमने कौन-कौन सी चीज़ें अंडरस्टैंड करी। सबसे पहले चार सौ सैंतालीस का जो सीन है वो क्लियर है। ठीक है, उसके अलावा पाँच सौ छप्पन में जो हायर डिग्री वाले हैं उन्होंने केस किया था कि जो हायर डिग्री वाले हैं उनको एलिजिबल करना चाहिए। उसके अलावा दोस्तों उन्होंने ये भी चीज़ कही थी कि जो प्राइवेट इंस्टीट्यूट वाले हैं जिन्होंने कंप्यूटर का डिप्लोमा करा है एक या दो साल का, वो एलिजिबल नहीं किए जाएंगे। तो दोस्तों ये वाला रूल भी हट गया है क्योंकि जो आठ सौ सत्रह है उसमें हर कोई अप्लाई कर सकता है, चाहे उनका जो डिप्लोमा है वो गवर्नमेंट से हो चाहे प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से हो। ठीक है दोस्तों, I hope इस वीडियो को देखने के बाद आपके जो जजमेंट कॉपी से रिलेटेड डाउट्स हैं वो क्लियर हो चुके होंगे। तो दोस्तों ऐसी ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।